Hello Dosto, FishPALANPUR में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि आप अपने तालाब पे मछलियों को जो खाना दे रहे हैं तो उसमें कौन सी machli ko kitna khana देना चाहिए। लाइक आपके तालाब में अगर एक क्विंटल मछली है तो उसमें कितना खाना देना चाहिए, तीन किलो, चार किलो, पाँच किलो। और जो आप खाना दे रहे हैं उसमें राइस ब्रान खल्ली अगर मिक्स करके दे रहे हो तो राइस ब्रान कितना होना चाहिए, खल्ली कितना होना चाहिए, ये भी जानना जरूरी है। क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं, आधा राइस ब्रान आधा खल्ली मिला करके दे देते हैं, जो कि ये सही तरीका नहीं है। क्यों सही क्यों सही तरीका नहीं है? Because सौ ग्राम के मछली को ज़्यादा प्रोटीन का ज़रूरत पड़ता है और 500 ग्राम के मछली को 100 ग्राम के मुकाबले कम प्रोटीन का ज़रूरत पड़ता है। इसलिए हमें दोनों को बराबर मात्रा में, बराबर मात्रा वाला प्रोटीन वाला feed नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि उसमें मात्रा कितना होना चाहिए राइस ब्रान का और खल्ली का, और साथ में मैं ये भी बताऊंगा आपको कि कितना मात्रा होने से, मान लीजिए अगर आपको तीन किलो खाना देना है किसी तालाब में, तो उसमें आधा आपने राइस ब्रान दिया और आधा खल्ली दिया, तो ये जो दे रहे हैं तो इससे कितना परसेंटेज प्रोटीन वाला feed तैयार हो रहा है वो भी आपको जानना जरूरी है, ठीक है। तो ये भी मैं आपको कैलकुलेट करना, कैसे कैलकुलेशन करते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, और बहुत ही आसान है दोस्तों। आप बने रहिए इस वीडियो में। ये इस वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से मुँहजबानी उसको कैलकुलेट कर पाएंगे, ठीक है। तो और मैं साथ में ये भी बताने वाला हूँ कि आपको मैनुअल feed में क्या-क्या देना चाहिए। सिर्फ राइस ब्रान खल्ली देने से नहीं होता है या मक्के का दर्रा देने से नहीं होता, उसमें कुछ एक और भी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो बहुत ही माइनर है, बहुत ही ईजी अवेलेबल है, वो भी देना चाहिए। उससे देने से आपका feed कंप्लीट होता है। तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि राइस ब्रान खल्ली के साथ साथ क्या आपको देना चाहिए, ठीक है। तो बने रहिए इस वीडियो में, शुरू करते हैं शुरुआत से। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि कितना feed हमें देना है अपने तालाब में, कितना मछली रहने पर, ठीक है। तो सपोज एग्जांपल लेते हैं कि आपका एक एकड़ का तालाब है और उसमें आपने, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ कि एक क्विंटल मछली आपने डाला हुआ है, ठीक है। तो एक एकड़ के तालाब में अगर एक, एक क्विंटल आपने मछली डाला हुआ है, और मैं एग्जांपल ये भी ले रहा हूँ, सपोज कर रहा हूँ कि 100 ग्राम का मछली आपने डाला हुआ है, ठीक है। तो जब 100 ग्राम की मछली होती है तो उस समय उसको साढ़े तीन परसेंट का खाना देना पड़ता है, मतलब बॉडी वेट का साढ़े तीन परसेंट, यानी कि आपका मछली अगर एक क्विंटल है टोटल तो उसका साढ़े तीन परसेंट हुआ साढ़े तीन किलो, आपको साढ़े तीन किलो खाना उसमें देना है, ठीक है। फिर ये 200 ग्राम होता है, 300 ग्राम होता है, तो ये फिर साढ़े तीन किलो घटते, मतलब जो परसेंटेज है वो घटने लगता है। जैसे साढ़े तीन परसेंट से तीन परसेंट पे आ जाता है, फिर ढाई परसेंट तक जाता है, ठीक है। तो मैं ये इसको डिटेल में मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा, बट मैं अभी एक एवरेज बता दे रहा हूँ कि 100 ग्राम से 200 ग्राम साढ़े तीन परसेंट आपको खाना देना है, और 200 ग्राम से 500 ग्राम तक की मछली को तीन परसेंट के हिसाब से खाना देना और 500 ग्राम से ऊपर के मछली को ढाई परसेंट बॉडी वेट के हिसाब से खाना देना है, ठीक है। मतलब 500 ग्राम के अगर ऊपर का मछली है तो आपके तालाब में अगर एक क्विंटल मछली है तो उसको ढाई परसेंट यानी कि एक क्विंटल मछली को ढाई किलो खाना देना है, अगर 500 ग्राम से ऊपर का वो एवरेज साइज है तो, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि ये जो हम feed दे रहे हैं, ठीक है, तो इसमें कितना राइस ब्रान होना चाहिए और कितना खल्ली होना चाहिए।
ये डिपेंड करता है कि आपका मछली का साइज क्या है, उसी के ऊपर ये डिपेंड करता है कि उसमें राइस ब्रान कितना होना चाहिए और खल्ली कितना होना चाहिए, क्योंकि जितना आप अलग अलग देंगे रेशियो जैसा रहेगा उसी हिसाब से प्रोटीन का परसेंटेज बनेगा। और मैं सबसे पहले यही बता दे, देना चाह रहा हूँ कि protein percentage कैसे कैलकुलेट करते हैं, फिर आप खुद ही इसको डिसाइड कर पाएंगे कि आपको कितना राइस ब्रान देना और कितना खल्ली देना है। तो अब मैं मैं एग्जांपल लेता हूँ कि आपको आपके तालाब में 10 किलो खाना देना है, ठीक है, एक एग्जांपल ले रहा हूँ। और उस 10 किलो में राइस ब्रान कितना होना चाहिए और खल्ली कितना होना चाहिए, sarsho khalli kitna होना चाहिए, वो मैं एक 10 किलो अगर आपका खाना बनाने जा रहे हैं तो उसमें, और मैं ये भी मान के चलता हूँ कि मान लीजिए आपका मछली का एवरेज वेट 100 ग्राम है, ठीक है, तो उसमें क्या होगा कि आप खल्ली देंगे उसमें 65%, ठीक है, 10 किलो में 65% हो गया साढ़े छः किलो। अब साढ़े छः किलो को हम इसमें ये हम खल्ली दे रहे हैं तो खल्ली का प्रोटीन होता है, खल्ली में प्रोटीन होता है 32 के लगभग में, ठीक है, 32%। तो साढ़े छः किलो खाना जा रहा है तो साढ़े छः kilo into point thirty two करेंगे तो इसमें जो आएगा वो ट्वेंटी पॉइंट एट आ रहा है। अब इसके बाद हम राइस ब्रान का करते हैं कैलकुलेट। राइस ब्रान हम इसमें देंगे 35%, यानी कि साढ़े तीन किलो हुआ, तो इसको thirty five into point one two, point one two इसलिए क्योंकि इसमें प्रोटीन बारह परसेंट के करीब में होता है, तो मैं इसको पॉइंट वन टू लेता हूँ। तो इसको करते हैं तो फोर पॉइंट टू आता है, अब दोनों को मिला देते हैं तो पच्चीस आता है, ठीक है। तो अब जो ये जो आपका feed तैयार हो रहा है, जिसमें आपने दस किलो feed में साढ़े छः किलो खल्ली दिया और साढ़े तीन साढ़े तीन किलो राइस ब्रान दिया है, इसमें आपका पच्चीस परसेंट का प्रोटीन वाला feed तैयार हो गया। अब अब इस feed को आपको सौ ग्राम के मछली को देना है तो फिर ये ठीक है, आप इसको आराम से दे सकते हैं। बट अगर 500 ग्राम के मछली को दे रहे हैं तो फिर आपका ये खल्ली का परसेंटेज घट जाएगा। घटा सकते हैं क्योंकि खल्ली थोड़ा महंगा होता है, तो आप घटा देंगे तो आप इसको मान लीजिए आपको 22 परसेंट का प्रोटीन देना है, ठीक है, 500 ग्राम से ज़्यादा का मछली है तो आपको 22 परसेंट का प्रोटीन देना है, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं कि 50 परसेंट इसमें अगर आप खल्ली देते हैं तो 50 इंटू प्रोटीन वाला जो है परसेंटेज 50 इंटू पॉइंट थर्टी टू करेंगे तो आपका आ जाएगा 16, ठीक है, और माने कि 16। और उसके बाद राइस ब्रान अगर 50 परसेंट देते हैं तो 50 इंटू पॉइंट वन टू जो कि परसेंटेज है प्रोटीन का 12, तो 50 इंटू पॉइंट वन टू आएगा 6, और दोनों को अगर मिला देते हैं तो 22। अब ये 22 परसेंट प्रोटीन वाला खाना आप आराम से 500 ग्राम के मछली को दे सकते हैं। इसी तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि अगर आपको किसी मछली को ज़्यादा प्रोटीन वाला खाना देना है तो उसमें जिसमें ज़्यादा प्रोटीन है जिस खाने में, उसकी मात्रा को बढ़ा दीजिए और उस उससे उसको कैलकुलेट कर लीजिए। अगर 10 किलो खाना है तो जैसे मैंने बताया है कि 10 किलो खाना में जितना आप वो feed दे रहे हैं और उसका protein percentage के हिसाब से उसके उसे मल्टीप्लाई करेंगे एंड then आपका टोटल करने के बाद आपका प्रोटीन का परसेंटेज निकल जाएगा, ठीक है।
तो अब मैं आशा करता हूँ कि आप ये समझ गए होंगे कि आपको आपके तालाब में किस साइज़ का मछली है और उसको कितना परसेंटेज का protein feed खिलाना है। इस इस मैटर पे भी मैं वीडियो, अगला वीडियो में बना दूंगा कि आपको कितने ग्राम का machli ko kitna percentage वाला feed, protein वाला feed देना सही रहता है। तो उसके हिसाब से आप अपने हिसाब से feed बना सकते हैं और आपको पता भी होगा कि आप कितना परसेंटेज वाला feed खिला रहे हैं अपने मछली को, ठीक है। और दोस्तों जो कि मैं मैंने आपसे वादा किया था बोनस पॉइंट बताऊंगा, वो बोनस पॉइंट ये है कि आप जो मछली को feed दे रहे हैं उसमें अगर राइस ब्रान और खल्ली दे रहे हैं, साथ में अगर आपको पास और भी कुछ अवेलेबल हो जा रहा है, जैसे कि मान लीजिए मक्के का दर्रा अवेलेबल हो जा रहा है, तो राइस ब्रान का जो फोर्टी परसेंट या पैंतीस परसेंट आप कर रहे हैं तो उसमें उसको उसका परसेंटेज घटा करके आप इसको मक्के का दर्रा ऐड कर देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। क्यों बेटर होगा? क्योंकि जितना feed इंग्रेडिएंट्स ज़्यादा होगा ना, जैसे कि मान लीजिए आप राइस ब्रान खल्ली दे रहे हैं तो वो दो चीज़ हुआ, उसमें अगर आप मक्के का दर्रा ऐड कर दे रहे हैं या वीट ब्रान ऐड कर दे रहे हैं, फिश मील ऐड कर दे रहे हैं, तो उससे क्या होगा कि आपका जो feed तैयार होगा ना वो कंप्लीट feed होगा। Because एक feed में सिर्फ प्रोटीन और फैट कार्बोहाइड्रेट नहीं होता, उसमें बहुत कुछ होता है। Protein, fat, carbohydrate, vitamins, minerals, zinc, ये सब अगर आप अलग अलग तरीके का feed ऐड कर रहे हैं तो सब में कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट जो होता है ना वो आपके feed में ऐड हो जाएगा, जिससे कि आपके मछली का ग्रोथ बहुत अच्छा होगा। ठीक है दोस्तों, तो अब दोस्तों आ, मैं आपको एक और चीज़ बताने वाला था कि आप जो भी feed दे रहे हैं उसमें और क्या ऐड करने से आपका feed कंप्लीट होता है, जो कि बहुत ही इजीली अवेलेबल है, जिसमें आ, मैं सबसे पहला नाम लूँगा नमक का। आप जो भी feed तैयार कर रहे हैं उसमें दो परसेंट आपको नमक देना है। जैसे कि मान लीजिए आप दस किलो खाना तैयार कर रहे हैं तो उसमें दस किलो का दो परसेंट होता है दो सौ ग्राम के करीब में होता है। और साथ में आप मिनरल मिक्सचर भी ऐड कर सकते हैं जो कि एक से दो परसेंट, वही जितना खाना आप तैयार करें उसका एक से दो परसेंट यानी कि सौ से दो सौ ग्राम आप मिनरल मिक्सचर भी ऐड कर सकते हैं, जो कि ईजीली अवेलेबल है दुकान पे, ठीक है। और दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए, क्योंकि इसी तरीके का मैं प्रैक्टिकल वीडियो बनाते रहता हूँ और आगे भी बनाऊँगा, ठीक है। धन्यवाद।